अलाम अलयक्स रहश्यम्र व्रकाराथू और हम चिकन और अक्ख्यमस outdoors की बिरियानी बणा ढ़ीच यह सबिकन और राताया यह सब्सकき सब्सकेश इस आद्टकी लितनलों लगाओने नीजाओनीज बिल्सक्पा के लिए ये तेल है इसमें से तीन चमज तेल लगेगा क्यों कि विद्यान ये और ये चावल है ये चावल को हमने एक आदा गंटा भिगा है उसके बाद दोए उसको और नमक डाल के पानी में उबाले गरब मसाला पूरा दाले और उबाले और च्छान के लिए और ये लिम्बू का एक लिम्बू का रस है एक चमज धनिया पॉडर है एक चमज जिरा पॉडर है ये दो बटाटे को काट के लिए है ये चार टमाटे काट के लिए है और ये पुसीर है इसमें से केवरा दालेंगे एक कलर है पीला कलर लिए है यलो कलर इसको भिगाएं इसम मिर्ची को हमने चॉप करके लिए है एक चमच कश्मिली लाल मिर्ची पॉडर है और एक चमच नम्मक है आदे चमच हल्दी है एक चमच चिकन मसाला पॉडर है और ये पाच्छे कांदे को फ्राई करके लिए है आदा हम बगारने में दालेंगे आदा हम डालने में जालेंगे बिल्यानी जमाने में और ये दो चमच अध्रक लसन का पेज है और ये जिरा है ये पूरा गरम मसाला इसको तरकाल बरगा बगार देंगे ये देखो ये तीन चमच को तेल दाले हमने और चावल में तेल नहीं दाले हमने यह देखो, यह पूरा जिरा गरम मसाला दालेंगे, अब इसमें हजरक लसन दालेंगे, यह देखो, अच्छी पस्कलाज बिल्यानी बनाएंगे, अखे मसूर और किकन स्मीमे की, पस्कलाज बनती है, अब ही अचानक से हमको याद आगया कि यह बिल्यानी हमने ले भी खाये, इसके लिए जल्दे भी तयारी किये, और अभी बना रहें, आपको बता रहें, ऐसी बनाओ, अगर आपको अच्छी लगी, तो मुझे स्प्रेट करो, लाइप करो, शेर करो, फ्लीज, ए देखो, यह मिर्ची दालेंगे, एकदम तेष्टी बनने की लिए, यह मिर्ची भू हल्दी की खुचबू जाने के लिए हल्दी पहले दालेंगे, और इसमें से आधा कांदा दालेंगे, और आधा बिर्यानी दालने के लिए रखेंगे, यह देखो, अभी यह चमबाटा दालें, हाँ हम चमबाटे की प्यूरी लेने वाले थे, लेकिन नहीं, आपको दिखान आपे की जरुवत नहीं है, इसके लिए टमाथे काटके लिए, तेश्ती लगेंगे, अभी यह नमक दालेंगे, आप अपनी हिसाब से नमक लो, हमने चावल में भी नमक लिए थे, इसलिए हमने आप पाउना चमच नमक लिए, एक चमच नहीं ही, चावल उबालेंगे ना, इसमें आपrike थोड़ा नमग दालेते, अभि ये तामाटर कुहर गलने तक पकाएंगे आपको बताएंगे, अपको भकक इसमें से कोच मिल दालेंगे अभी इसको बुनने के बाद इसके अंदर मसूर दालेंगे, कीमा दालेंगे उसको बुनेंगे यह देखो अभी है खीमा दाल रहे हैं अभी खीमा भुनेंगे और फिर बताएंगे आप यह मसाले के अंदर खीमे को अच्छे से भुनने का पुछबू आने तक तो बहुत टेश्टी लगता है मैंने चिकन का ली हूँ खीमा बना के आप मतन का भी ले सकते हैं हम चिकन जादा खाते हैं इसने चिकन का ली है आप मतन का भी ले सकते हैं दो मिनिट पकाए यह देखो पसकलास अच्छे से खीमा भुन के तयार है पसकलास अभी इसको क्या करेंगे मसूर दालेंगे अख्खे मसूर बलते, एको दाल नहीं बलते, दाल नहीं हैं, आप देखो पकाओ खाओ, एकदम फस्स कलास, टेश्टी यह देखो, अभी यह लिम्भू का र्ल लेगी एकदम पस्स कलास, टेश्टी-टेश्टी अभी इसको हिलाएंगे, अच्छे से बुनेंगे, क्या खुची गवारी है, अभी ढाक के एक मिनिट रखेंगे, देखो एक मिनिट हो गया, मसाला पक्के तयार है, अभी हम इसको बिर्यानी जमा रहें, आपको बता रहें, देखो हम थर लगा रहें, है देखो, मसाला निकाल तावल दाले अखे ये बसम्मिल्ला इरो मन्दुरी फूरा जुड़ा मसाला जुड़!? और फिर उसको मसाला दालकि यह सा चौरा करेंगे तेख दम फसकला शौट कड़ जिर यानि एक धर लगाए हो गई भी अब ही चावल डालेंगे ए पुरा चावल डालेंगे चावल कーमा दिकाने भुल गई ना आपको बतारे अब ही यह देखो यह डो कप अर आधा कप ठाई क चावल जमा दिये अब यह खड़े कर रहे हैं कलर और केवरा दालने के लिए यह देखो यह केवरा है और यह कलर है यलो कलर ली है अभी इसमें ज्यादा नहीं दालेंगे तीन ठिपका दालेंगे यह देखो एक दो तीन पस यह देखो अभी मिक्स किये अभी इसमें दालेंगे ऐसा फस क्लास ऐसा करके पूरा नीचे तब उसका सवाद जाता है और टेश्टी टेश्टी लगता है अभी बटाटी लगा देंगे अब यह भी रिस्ता लगा देंगे ऐसा हम बनाते हैं कि बराबर पूरा पूर होता ऐसा ठेकने में कुछ जाता नहीं पांच मिनिट इसको दम पे रखेंगे सुला आज पे फिर आपको बताएंगे मिनिट हो गया अभी आईसे बरतन निकले ना तो आटा मलके लगाने की जरुवती नहीं पूरी भाप अंदर के अंदर रह जाती यह देखो बिस्मिल्ला ऐर मंद्रे फस्ट क्लास भाप आ गई अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो सस्क्रेट करो लाइक करो शेल करो प्लीज